महा महिम राश्पती जी, आदर्नी उपराश्पती जी, आदर्नी स्पीकर महताई, सिमान प्रहलाग जी, और सभी आदर्नीय, जनप्रतिनिति दिलाएं, कुछ दिन और कुछ अभविश्वय में, जो अतीद के साथ हमारे समंधों को मजबूती देते हैं, हमें बहतर भविष्ट में और उस दिख्षा में काम करने के लिए प्रेरिद करते हैं आज ये 26 नमेंबर का दिवस आईकिहासिक दिवस है सत्तर साल पहले हमने विदिवत रुप से एक नए रंग रुप के साथ सब्विधान को अंगिकार किया था लेकिन साथ साथ 26 नमेंबर दर्द भी पहुँचाता है जब भारत की महान उच्च परंपराएं हजारों साल की संस्कृतिक विरासत वसुध है कुटम कम के विचार को लेकर के जीने वाली इस महान परंपरा उसे आज ही के 26 नमेंबर के दीन मुंबई में आतंकवादी मनसुबों ने चलनी करने का प्रयास किया था मैं आज उन सभी हुतात्माओं को नमन करता हूँ साथ दसक पहले इसी सेंटरल हॉल में कितनी ही पवित्र आवाजों की गुंज थी समिधान के एक एक अनुक्षेद पर बारीकी से गहन चर्चा हुई तरक आये तथ्या आये विचार आये आस्था की चर्चा हुई विश्वात की चर्चा हुई सपनों की चर्चा हुई संकल्पों की चर्चा हुई एक प्रकार से ये सदन ये जगा ग्यान का महा कुम्ब था और जहां पर भारत के हर कौने के सपनों को शब्दों में मढ़ने का एक भरपूर प्रयास हुआ था डॉक्टर राजेंदर प्रिशाथ डॉक्टर भीम राव बाबासाब आंडेकर सरदार वल्लभाई पतेल, पंडित नहरू, आचारे क्रपलानी जी, मौलाना आजहात, पुर्शतमदा स्टंडन, सुचिता क्रपलानी जी, हंसा मैता अल्डी कृष्ण स्वामी अयर, एन गौपाला स्वामी आयंगर, जौन मथाई, अन गिनत ऐसे महापुरूष जिन्होंने प्रतेक्ष और अप्रतेक्ष योगदान दे करके, हमें इस महान विरासत हमारे हाफों में सुप्रत की है आज के इस आउसर पर, मैं उन सभी महान विवूतियों को स्मरन करता हूँ और उनका आदर पुर्वक नमन करता हूँ आज अपनी बात की शुरुवात मैं आप सभी को बाबा साब आम्मेर करने 25 नमबर 1949 समिधान अंगिकार करने के एक दिन पुर्वा अपने आखरी भाशन में जो बाते कही थी, उसका जुरूर ना करना चाहूँगा बाबा साब ने देश को याद दिलाए था कि भारत पहली बाद 1947 में आजाद हुआ है या फिर 26 जनवरी 1950 को गंतंत्र बना ऐसान नहीं है भारत पहले भी आजाद था और हमारे हाँ अनेक रिपब्लिक भी थे और उना ने आगे विठा बैक तकी थे लेकिन अपनी ही गल्पियों से हमने अतीत में आजादी भी खोई है और रिपब्लिक करेक्टर भी गवाया है ऐसे में बाबा साब ने देश को चेताते हुए पूछा था कि हमें आजादी भी मिल गई गंतंत्र भी हो गई लेकिन क्या हम इसको बनाए रख सकते हैं क्या अतीत से हम सबक ले सकते हैं आज अगर बाबा साब होते तो उनसे अधित प्रसनता शाहिद कीसी को होती क्योंकि भारत ने इतने वर्षों में न केवल उनके सवानों का उत्तर दिया है बल्कि अपने आजादी को लोगतंत्र को और सम्रद और ससकत किया है और इसलिए आज के इजन अफसर पर मैं आप सभी को बीते साथ दसक में समिधान की भावना को अक्षुन रखने वाली विधाई का, कायरपाली का और न्याईपाली का के सभी साथियों को गवरोपुरोण स्मरण करता हूँ, नमन करता हूँ मैं विशेश तोर पर 130 करोड भारत वस्यों के सामने नत्मस्त्त हूँ जिनोंने भारत के लोगतंत्र के प्रती आस्था को कभी कम नहीं होने दिया हमारे समिधान को हमेशा एक पवित्र ग्रंथ माना, गाइडिंग लाइक माना समिधान के सत्तर वर्ष हमारे लिए हर्ष, उत्कर्ष और निश्कर्ष का गाँ मीला जुला भाव लेकर के आये हैं हर्ष ये हैं कि समिधान की भावना अटल और अडिग रही है अगर कभी कुछ इस तरह के प्रयास हुए भी हैं तो देश वाजियों ने मिल करके उनको असभल किया है समिधान पर आच नहीं आने भी है पुतकर्ष इस बात को हम जुरूर रजिश्चा करते हैं कि हमारे समिधान की मजबूति के कारण ही एक भारत स्वेश्थ भारत की तरफ हम आगे बढ़ पाए हैं हमने तमाम सुधार मिल जुल करके समिधान के दाइरे में रह करके किये हैं और निश्कर्ष ये हैं कि ये विशान और विविद भरा भारत प्रगति के लिए सुनहरे बविश्च के लिए नए भारत के लिए भी हमारे सामने सिर्फ और सिरफ समिधान समिधान की मर्यादाए समिधान की भावना यही एक मात्र रास्ता है एशह पंथा हमारा समिधान हमारे लिए सबसे बड़ा और पवित्र ग्रंथ है एक ऐसा ग्रंथ जिसमें हमारे जीवन की हमारे समाज की हमारी परंपराव हमारे माननेताव हमारे वहवार हमारे आचार उन सब के साथ का समावेज है साथ साथ अनेग चुनोतियों का समाधान भी है हमारा समिधान इतना व्यापक इसलिए है क्योंकि इसमें हमें बाहरी प्रकास के लिए अपनी खीड़कियां खोल रखी है और उसके साथ साथ भीतर का जो प्रकास है उसको भी और अधिक प्रज्वलित करने का अवसर भी दिया है आज इस अवसर पर जब हम कहेंगे तो मैं एक बात 2014 में लाल कीजे के 35 से जो मैंने कही थी उसको दोहराओंगा समिजान को अगर दो सरल भाषा में कहना है सरल भाषा में कहना है तो कहूंगा Dignity for Indian and Unity for India इनी दो मंत्रों को हमारे समिधार ने साकार किया है नागरिक की Dignity को सर्वुच्च रखा है और सम्पूर भारत की एकतावर खंडता को अक्षुन रखा है हमारा समिधान वैश्विक लोग संत्र की सर्वोत्कृस्ट उपलब्दी है यह न केवल अधिकारों के प्रती सजग है बलकि हमारे कर्तव्यों के प्रती और इस नहीं है समिधान में ही अधिकार की बात है और समिधान में ही कर्तव्यों के पानन की अपेश्चा है क्या हम एक व्यस्टी के तौर पर एक परिवार के तौर पर एक समाज के तौर पर अपने कर्तव्यों को लेकर उतने ही गंबी है जितना की हमारा समिधान हमारा देश हमारे देश्वास्यों के सपने हमसे अपेश्चा करते हैं जैसा कि राजेंदर बाबुजी ने कहा था कि जो Constitution में लिखा नहीं है उसको हमें Convention से स्थापित करना होगा और यही भारत की विशेशता भी है बीते दसकों में हमने अपने अधिकारों पर बल दिया और वो आवशक भी था ठीक भी था क्योंकि समाज में ऐसी व्यवस्थाएं बन गई थी जिनके चलते एक बड़े वर्क को अधिकारों से वन्चित रखा गया था बिना अधिकारों से परिचे कराए इस बड़े वर्क को समानता समता और न्याय का एसाद दिया दिला पाना संभव नहीं था लेकिन आज समय की माँग है कि जब हमें अधिकारों के साथ ही एक नागरी के तोर पर अपने कर्टव्यों अपने दाइत्व पर मंधन करना ही होगा क्योंकि दाइत्व को निभाए बिना हम अपने अधिकारों को सुरक्षित नहीं रख सकते अधिकारों और कर्टव्यों के बीच का एक असूट रिस्ता है और इस रिस्ते को महत्मा गांधी जी ने बहुत विशेश उससे बखुबी समझाया था आज जब देश पुझबापू के एक सो पचासवी जैन्ती का पर्व मना रहा है तो उनकी बातें बहुत प्रासंगी हो जाती हैं वो कहते थे राइट इस डूटी वैल परफॉर्म उन्होंने एक जगल लिखा भी था कि मैंने अपनी अनपड लेकिन समझदार मां से सिखा है कि सभी अधिकार आपके द्वारा सची निस्था से निभाए गए अपने कर्तवियों से ही आते हैं पिछली सतावजी की शुरुवाती दसकों में जब पूरी दुनिया अधिकार के बारे में बात कर रही थी तब गांधी जी ने एक कदम आगे बढ़ते हुए कहा था आईए हम लोग नागरिकों के कर्तव्य यानि डूटीज अव असिटिजन के बारे में बात करते हैं 1947 में युनिवस्टो के महा निर्देशक डॉक्टर जूलियन हस्कले ने विश्व के साथ बड़े महनुभावों को बड़ी हस्तियों को एक पत्र लिखा था और उनसे मारदर्शन मांगा था और उन्होंने पत्र में पूछा था कि वर्ल्ड चार्टर अफ हुमन राइट्स ये बनाना है तो उसका आधार क्या हो और इस बारे में उन्होंने दुनिया के महानुभावों के अपनी राए मांगी था महत्मा गांधी के सी भी बांगी थी लेकिन दुनिया के हर किसी ने जो अपनी प्राय दिया महत्मा गांधी का कुछ अलग था महत्मा जी ने कहा था उन्होंने जवाब दिया था कि हम अपने जीवन के अधिकार तभी अर्जित कर सकते हैं जब नागरी की तौर पर अपने कर्टव्यों को पूरी तरह से निभाएं यह एक प्रकार से कर्टव्यों में ही अधिकारों की रक्षा है इसकी वकालत महत्मा गांधी ने उस समय भी की थी जब हम दाइक्व की बात करते हैं कर्टव्य की बात करते हैं तो यह बहुत ही सामान्य जिम्मेदारिया हैं जिनको निभाने से एक राश के रुप में हमारे संकल्प सिद्ध होते हैं और हमें यह भी बहुत पस्त ज्यान देना होगा कि कर्टव्य और सेवा कभी कभी हम सेवा को ही कर्टव्य मान देते हैं सेवा भाव संस्कार हर समाज के लिए बहुत एहमियत रखते हैं लेकिन सेवा भाव से भी कर्टव्य कुछ और है और उस पर कभी कभी हमारा ज्यान न करते हैं वो एक प्रकार से सेवा भाव है यह सेवा भाव किसी भी समाज को मानवता को बहुत ससक्ता करता है लेकिन कर्तब्य भाव इस से थोड़ा अलग है रोल पर किसी को तकलीब हुई आपने मदद की अच्छी बाव है लेकिन अगर मैंने ट्राफिक नियमों का पानन किया और कभी किसी को तकलीब नहों ऐसी विवस्ता का मैं हिस्सा मना वो मेरा करतब जो है आप जो कुछ भी कर रहे हों उसके साथ एक सवाल जोड़कर अगर हम देखते हैं कि मैं जो कुछ भी कर रहा ह। क्या उससे मेरा देश मजबूत होता है कि परिवार के सदर से के नाते हम हर चीज वो करते हैं जिससे हमारे परिवार की शक्ती बढ़े उसी प्रकार से नागरिक के नाते हम वो करें जिससे हमारे देश की ताकत बढ़ें हमारा राष्ट सक्रिशाली हो एक नागरिक जब अपने बच्चे को स्कूल भेजता है तो माबाप अपना कर्तब भी निभाते हैं लेकिन वे माबाप जादुरुकता पुर्वक अपने बच्चे को मास्तुरुभासा सिखने का अग्रह रखते हैं तो वो एक नागरिक का कर्तब निभाते हैं देश्चेवा का कर्तब निभाते हैं और इसलिए एक व्यक्ति छोटी-छोटी चीज़े होती है अगर बुन्द-बुन्द पानी बचाता है वो अपना नागरिक कर्तब भी निभाता है अगर तीका करन सामने से जाकर के तीका करने का काम पूरा कर लेता है किसी को घर को आकर याद नहीं करा है परता है वो अपना करता भी निभाता है बोर देने के लिए समझाना न पड़े बोर देने के लिए जाता है वो अपना करता भी निभाता है समय पर टैक्स देना है देता है वो अपना कर्टबे निभाता है ऐसा कई धाई को होता है जो एक नागरिक के रूप में समझ ववस्था के रूप में हम विक्सित करें समस्कार के रूप में विक्सित करें तो हमें देश को आगे ले जाने में बहुत बड़ी सुविदा जब तक देश के प्रतिक नागरिक के चित्म है उसकी चेतना में सर्वो पर ही नहीं होंगे हमारे नागरिक कर्टब्य कहीं ने कहीं कमजोर होते चले जाएंगे और वो किसी ने किसी रूप में किसी दूसरे के अधिकार को हानी पहुंचाते हैं और इसलिए औरों के अधिकारों की चिंता के लिए भी अपने कर्टब्यों पर बल देना हम लोगों का दाइत्व बनता है और जन्प्रति के नादे हमारे जिम्मेवारी कुछ और अधिक होती हैं दोहरी होती हैं हमारे सामने Constitution values को मजबूत करने के साथ साथ खुद को भी एक आदर्श के रूप में प्रसूत करना यह हमारा दाइक को बन जाता है और हमें समाज में सारसक बदलाव लाने के लिए इस कर्तबय को भी निभाना ही होगा हमारी कोशिश होनी चाहिए कि अपने हर कारकम में हर बाचित में हम डूटी पर फोकस करें जनता के साथ समवाद करते समय जूटी की बात करना हम न भूले हमारा सम्मिजान हम भारत के लोग से शुरू होता है We the people of India हम भारत के लोग ही इसकी ताकत है हम ही इसकी प्रेणा है और हम ही इसका उद्देश है मैं जो कुछ हूँ वो समाज के लिए हूँ देश के लिए हूँ यही करतव भाव हमारी प्रेणा का स्रोत है मैं आप सभी का आवान करता हूँ कि हम सब इस संकल्प शक्ति के साथ मिल कर भारत के एक जिम्मेदार नागरी के तोर पर अपने करतवियों का पालन करें आईए अपने गणतत्रत को हम करतवियों से ओत प्रोत नई संस्क्रिती की तरब लेकर के जाएं आईए हम सब देश के नव नागरीक बने नेक नागरीक बने मैं कामना करता हूँ कि यह समिधान दिवस हमारे समिधान के आदर्सों को कायम रखने और रास्न निर्मान में योगदान देने के हमारी प्रतिविद्धा को बल दे हमारे समिधान निर्माताओं ने जो सपना देखा था उसे पुरा करने की हमें शक्ति दे और ये पवित्र धर्ती है जहां ये मन्थन हुआ था यहाँ पर उसकी गुंज है आज समिधान दिवस के पवित्र मोके पर पुझ बाबा स्भाव अम्बेतर को प्रनाम करता हूँ समिधान निर्माताओं को प्रनाम करता हूँ और देश वास्यों को बहुत-बहुत शुपकामना देता हूँ धन्यवाद